वास्तो सास्त्र में हर चीज की अपनी अलग उर्जा है। वास्तो सास्त्र में पहुत अशुब माना जाता है। माना जाता है कि फटा पर्ष रखने से व्यक्ति कंगाल हो जाता है। फटे पर्ष का इस्तमाल करने वाले लोगों को जीवन भर पैसे नहीं मिलते हैं। पर्ष को कभी भी अधिक नहीं भरना चाहिए। फिचूल का अगज कभी भी इसमें नहीं होना चाहिए। माना जाता है कि पर्ष में रद्धी रखना दुर्भा के पूर्णे है। वास्तो सास्त्र के अनुसार हमेशा एक नया और सा पर्ष पास में रखना चाहिए। अगर आप अपने पर्ष से बहुत प्यार करते हैं और उसे फटने पर भी फेकना नहीं चाहते हैं तो कुछ उपाय आपके लिए काम कर सकते हैं। इस चीज को फटे पर्ष में रखें। आप अपने पुराने पर्ष से बहुत प्यार करते हैं और उसे फेकना नहीं चाहते हैं तो पुराने पर्ष का सारा समान नए पर्ष में डाल दें। अब एक रुपे का सिक्का लाल कपड़े में लपट कर अपने पुराने पर्स में रख दीजिए। ऐसा करना वास्तो सास्त में सुप माना जाता है। इससे धन की माता लक्षमी की किरिपा बरकरार रहती है। अगर आपको लगता है कि आपका पुराना पर्स आपके लिए उप्युक्त है तो उसे कभी नहीं फेके और उसे कभी खाली नहीं रखें। लाल कपड़े में चावल के कुछ दाने डाल कर कुछ दिनों के लिए एक पुराने पर्स में रखें। बाद में अपने नए पर्स मे सक्रात्मक्ता उर्जा आती है जो धन लाने का योग बनाता है अगर आप सिर्फ अपने पुराने पर्स को रखना चाहते हैं तो इसे बनाने के बाद कुछ दिनों तक इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन पूरी तरसे फटे पर्स को बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए